Good morning children, Kusum ma'am की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम फोर्थ क्लास की हिंदी की पाठ्य पुस्तक झिलमिल का पाठ ग्यारह है, रहीम के दोहे का अभ्यास समझेंगे। सभी बच्चे वीडियो को शुरू से अंत तक देखना ताकि पाठ अच्छी तरह से समझ आ सके। अभ्यास, आइए शब्दों के अर्थ जानें। हित, हित यानी कि भलाई। मिताई, मिताई का मतलब है मित्रता यानी कि दोस्ती। डारी, डारी मीन्स डाल देना। शीतल, शीतल यानी कि ठंडा। उपकारी, उपकारी मतलब होता है उपकार करने वाला। तरुवर, तरुवर यानी कि पेड़। पियही, पिहई मीन्स होता है, पियही मीन्स होता है पीते हैं। पर काज यानी कि दूसरों के काम या दूसरों के हित, भलाई के लिए किया जाने वाला काम। संपत्ति यानी कि धन दौलत। सुजान यानी कि सज्जन। पिक, पिक मतलब होता है कोयल। बांटन वारे यानी कि बांटने वाले। सरवर, सरवर मीन्स तालाब। अब आगे है कविता से। यहाँ पर क्वेश्चन आंसर दिए गए हैं। हम, मैंने तो पहले ही ये क्वेश्चन लिख रखे हैं बच्चों, ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो। आप भी इन सभी क्वेश्चन के आंसर अपनी कॉपी में लिख लेना और याद भी कर लेना। पहला क्वेश्चन है, हमें कैसी वाणी बोलनी चाहिए? इसका उत्तर है, हमें हमेशा मीठी वाणी बोलनी चाहिए जो दूसरों के मन को भी अच्छी लगे और हमारे मन को भी शीतल करे। आ गया ना समझ में? हमें मीठी वाणी बोलनी चाहिए। किसकी तरह? कोयल की तरह। जिस तरह से कोयल बोलती है, गाती है तो सबको अच्छा लगता है ना, इसी वजह, इसी तरह से हमारी बोली भी मीठी होनी चाहिए। दूसरा क्वेश्चन है, वृक्ष और सरोवर से हमें क्या शिक्षा मिलती है? उत्तर है इसका, वृक्ष और सरोवर से हमें दूसरों की भलाई और परोपकार करने की शिक्षा मिलती है। आगे है पेज नंबर 72।
दोहे में कृष्ण और सुदामा की मित्रता का उदाहरण क्यों दिया गया है? दोहे में आया था ना बच्चों, कृष्ण और सुदामा की मित्रता का उदाहरण दिया गया था। यहाँ पर देखिए इस दोहे में, जे गरीब सो हित करे, धनी रहीम वे लोग, कहा सुदामा बापुरो, कृष्ण मिताई जोग। है ना? दोहे में सुदामा और कृष्ण के बारे में जिक्र किया गया है, इनका उदाहरण दिया गया है। तो ये कहता है कि क्यों दिया गया है? इसका उत्तर है, भगवान श्री कृष्ण ने सुदामा के गरीब होने पर भी उनके साथ मित्रता निभाई थी। मित्रता ऐसी ही होनी चाहिए। इसके दोहे में कृष्ण और सुदामा की मित्रता का उदाहरण दिया गया है। आ गया समझ में? इसीलिए जो है वो दिया गया है उदाहरण कि कृष्ण जो है भगवान थे और भगवान होकर भी गरीब सुदामा प्रति उन्होंने अपनी मित्रता निभाई थी। कौवे और कोयल में अंतर कैसे कर सकते हैं? कौवे और कोयल में अंतर उनकी बोली सुनकर कर सकते हैं। सुनी भी होगी बच्चों, है ना? कौवा कैसे बोलता है? काव काव करता है, और कोयल कुहू कुहू करती है ना? तो इसकी बोली सबको अच्छी लगती है। अब आगे है, दोहों की पंक्तियों को पूर्ण करें। कही रहीम पर काज हित। यहाँ पर आपके जो ये लेसन है रहीम के दोहे, इसमें ये दोहे दिए गए हैं और वो अधूरे दिए गए हैं, हमें पूरा करना है। जैसे कही रहीम पर काज हित, आगे आएगा संपत्ति संचही सुजान। आपको अपनी बुक में ये लिखने भी हैं। बाटन वारे को लगे जो मेहंदी के रंग, टूटे से फिर ना जुड़े, जुड़े गांठ पड़ी जाए। ठीक है, ये हमने दोहों की पंक्तियों को पूरा कर लिया है। अब बच्चों आती है आपकी बात। तो यहाँ पर भाई आपकी बात में सभी इन क्वेश्चंस के आंसर आपको खुद ही देने होते हैं। मैं आपको ये समझा देती हूँ। देखिए, आप ज़रूरतमंदों की सहायता किस प्रकार करते हैं, हमारा पहला प्रश्न है ये। बच्चों यहाँ पर लिखने की जगह नहीं थी, इसलिए मैंने यहाँ कॉपी में प्रश्नों के उत्तर लिख दिए हैं, मैं समझा देती हूँ। आप ज़रूरतमंदों की सहायता किस प्रकार करते हैं? उत्तर है इसका, हम ज़रूरतमंदों को कपड़े, भोजन, खाना आदि देकर उनकी सहायता करते हैं। हमारा दूसरा प्रश्न है, कोयल और कौवे में से आप किसको पसंद करते हैं और क्यों? हम कोयल को पसंद करते हैं क्योंकि इसकी वाणी मधुर होती है, है ना? कोयल की बोली मीठी होती है ना, सभी उसे पसंद करते हैं। आपको अगला क्वेश्चन है, आपको कौन सा मौसम पसंद है? दो कारण बताएं। अब जैसे मैंने यहाँ लिख रखा है, हमें बसंत ऋतु पसंद है। इसके दो कारण, इसमें फूल खिल जाते हैं, सुंदर लगते हैं ना सभी को फूल। और दूसरा है, चारों तरफ सुंदरता, खुशबू और हरियाली होती है। तो बच्चों, मुझे तो बसंत ऋतु पसंद है, इसलिए मैंने तो यहाँ क्वेश्चन में लिख दिया बसंत ऋतु पसंद है। हो सकता है आपको कोई दूसरी ऋतु, सर्दी की ऋतु, इस तरह से जो भी आपको पसंद है वही ऋतु आप इसमें लिख सकते हैं और उसके दो कारण भी लिख देना। अब आगे आता है भाषा की बात। दिए गए शब्द ठीक नहीं लिखे गए हैं, इन्हें शुद्ध करके लिखें। यहाँ पर जो शब्द हैं, ये देखो, ये लिख रखे हैं ना, ये गलत शब्द दे रखे हैं, तो हमें इन्हें ठीक करके लिखना है। हमारा पहला शब्द है प्रेम। तो प्रेम बच्चों इस तरह से नहीं आता है, कैसे आता है? पै के टांगों में रे आता है, ठीक है। हम इस तरह से लिखेंगे प्रेम। अगला है हमारा कृष्ण। तो ये कृष्ण लिख रखा है ना बच्चों, इसमें किर नहीं आएगा, क्री आएगा, कृष्ण, ठीक है। ये इस तरह से लिखा जाएगा। एक है उल्टा। तो बच्चों उल्टा कैसे लिखेंगे हम? इस तरह से आधा लय आएगा उल्टा, ये हो गया उल्टा। प्रवृत्ति, अब यहाँ पर देखो पर नहीं आएगा, प्र होता है ये, प्रवृत्ति, ठीक है। प्रवृत्ति बोला जाएगा इसको, प्रवृत्ति नहीं बोला जाएगा। क्या बोलेंगे? प्रवृत्ति। अब है संपत्ति। तो बच्चों यहाँ पर आधा मैं नहीं आता संपत्ति में, ऊपर स के ऊपर बिंदु आ जाता है, ये बन गया संपत्ति, ठीक है। आशीर्वाद, अब यहाँ पर देख देखो आशीर्वाद में ये रे यहाँ नहीं आएगा, वा के ऊपर जो है वो रे आता है, आशीर्वाद। अब आगे है धन, ये धन नहीं, ये होता है धन, ठीक है। विद्यालय, विद्यालय की जगह क्या आएगा? यहाँ पर विद्यालय, ये द और ये दोनों ही होते हैं इसमें, इसको बोला जाता है विद्यालय। ठीक है, तो बच्चों आगे की जो abhyas है मैं वो मेरी नेक्स्ट वीडियो में समझाऊंगी आपको। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बच्चों।